हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे धर्मा प्रोडक्शन की latest movie Gunjan Saxena the Kargil girl की। इस मूवी के थ्रू फिर से आपके सामने बायोपिक का खाना परोसा गया है और इस बार तड़का लगाया गया है जाह्नवी कपूर की ठंडी एक्टिंग से। ये स्टोरी है इंडिया की first female air officer Gunjan Saxena की, जिसने अपनी हिम्मत और जज्बे से अपने सपनों को पूरा किया। इस मूवी में तीन हाइलाइट्स हैं। पहला, जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए हमें हर मुसीबतों का सामना करने के लिए आगे बढ़ने को प्रेरित करता है। दूसरा, जिसमें बाप बेटी के बीच के रिश्ते को दिखाया गया है। एक पिता जो अपनी बेटी को हर कदम पर साथ देता है और दुनिया की सोच का सामना करने के लिए हिम्मत भी। तीसरा है दुनिया की सोच, जो लड़का और लड़की दोनों को एक समान नहीं मानते। मूवी की स्टोरी बहुत ही अच्छी और मोटिवेटेड करने वाली है, पर इस मूवी को डुबोया है खुद इसकी लीड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर ने। जी हाँ, जाह्नवी कपूर के ठंडे परफॉर्मेंस ने मोटिवेट कर देने वाले सीन्स को भी केवल आंखों तक पहुंचाया है, दिल तक नहीं। कई सीरियस सीन जैसे लेडीज टॉयलेट का ना होना, लड़की समझकर उसकी ट्रेनिंग को स्टार्ट ना होने देना, जिसे कई सीन्स जाह्नवी कपूर की एक्टिंग के कारण अच्छी तरह से पोर्ट्रे नहीं किए जा सके। इस मूवी में जाह्नवी के अलावा हर एक्टर का काम बहुत अच्छा है। अगर इस मूवी की लीड एक्ट्रेस का सिलेक्शन सही किया गया होता तो ये मूवी मैरी कॉम जैसी मूवी की गिनती में आ सकती थी। सो फ्रेंड्स, मैं इस मूवी को ओवरऑल मार्क्स दूंगी five out of ten.
Hey guys, thank you so much for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ आगे के सभी वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।